Hi honey bees, welcome to coffee bee. So बात करेंगे nepo sister और उनके हस्बैंड के बारे में। सो बेसिकली nepo sister है कौन? देखो यूट्यूब पे वैसे तो बहुत सारी nepo sister's है, ट्रिगर्ड इंसान की बहन प्रेरणा, फिर शोएब की बहन saba, वैसे ही एक और है रुबीना की बहन jyotika. अब देखो बाकी जो nepo sister's है उससे ये saba और jyotika बहुत अलग है। ये हमेशा जो है अपने छोटे-छोटे कामों को इतना बड़ा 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 चढ़ा कर बताएगी और हमेशा ये डिनाई करती है कि उनका जो यूट्यूब चैनल है उन उनमें जो भी उन्होंने ग्रो किया है उसके पीछे आ, उनके सिबलिंग्स का कोई भी हाथ नहीं है, जबकि ये गलत है। देखो rubina dilaik जो है वो एक फेमस एक्ट्रेस है, छोटी बहू, शक्ति, फिर आ, कितने सारे उन्होंने टीवी शो की, अर्ध मूवी, बहुत अच्छी एक्ट्रेस है, बहुत बढ़िया एक्ट्रेस है और उन्होंने अपने दम पे अपना नाम बनाया था, ठीक है। तो उस टाइम पे क्योंकि टेलीविज़न बहुत पॉपुलर था, अब टेलीविज़न में इतना ज़्यादा कोई शोज़ देखते नहीं थे, लेकिन उस टाइम पे था। अब जब इंटरनेट फेमस हुआ और जियो ने जो है सस्ता रिचार्ज वगैरह करा दिया तो व्लॉगिंग इंट्रोड्यूस हुई 2020 से। अब जब व्लॉगिंग इंट्रोड्यूस हुई तो ना बाकी जितने भी लोग थे जो क्रिएटर थे और जिनकी थोड़ी बहुत फेस वैल्यू थी या तो सिबलिंग्स की थी, तो उनको आइडिया आया कि ये तो हम लोग भी कर सकते हैं क्योंकि ये बहुत ईजी है। देखो सबसे ईजी चीज़ है ना इंटरनेट पे कुछ करना, तो वो है व्लॉगिंग। आपको क्या करना है, अपना डेली रूटीन दिखाना है, उसमें कुछ भी आपको ना स्क्रिप्टिंग करनी है ना आपको कुछ मेहनत करनी है, आपको सिर्फ जो कर रहे हो वो भी कट कॉपी पेस्ट मार के। अब देखो ऑन कैमरा कोई बुरा तो बोलेगा नहीं, है ना, अपने आप को अच्छा ही दिखाएगा, तो यही सब ब्लॉगर करते हैं, सबसे ईजी काम है। अब ये जो jyotika है इसको मैंने देखा था कि ये बिग बॉस में आई थी, इसका तो एक तो एटीट्यूड मुझे समझ नहीं आता, हॉलियर देन दो कि भाई हम एकदम ही जो है अच्छे हैं, ये है वो है, चाहे jyotika हो चाहे saba हो, और बहुत ज़्यादा सिमिलैरिटीज़ इन दोनों के बीच में। ये तो बीजीएम भी जो भालू अप्पी है saba, उसका एक कार्बन कॉपी कर देती है, सेम टू सेम बीजीएम छाप देती है, और एक आध हो तो चलो समझ भी आए, बहुत सारा बीजीएम सेम टू सेम है, तो यानी कि उसके व्लॉग्स देखती भी है। सेम जैसे उसने अपने पति को घर जमाई बना रखा है, इसने भी घर जमाई बना रखा है। सेम जैसे saba को चैलेंजेस दिए जाते हैं ना कि अपने ससुराल में एक महीना रह के दिखाओ, <laughs> मैंने सारे कमेंट पढ़े, इसको भी दिया जाता है कि अपने ससुराल जो है एक महीना रह कर दिखाओ तब हम जाने, तो सेम है। अब मैंने ना एक पॉडकास्ट में सुना था जहाँ पर लोग जो है बोल रहे थे कि तुम्हारा जो चैनल ग्रो किया है तुम्हारी बहन की वजह से, तो बोले ऐसा नहीं, हमने भी अपने एंड से मेहनत करी वगैरह वगैरह। कोई और होता तो बोलता था कि हाँ टचवुड, उन्हीं की जो है उस टाइम की मेहनत है जिसकी वजह से हमारा चैनल ग्रो किया। क्योंकि यूट्यूब पे क्या होता है ना, फेस वैल्यू मैटर करता है बहुत ज़्यादा। हाँ, अब अगर ये रुबीना की बहन ना होती, चाहे पहाड़ में रहती, चाहे शिमला में रहती, चाहे जहाँ पे भी रहती, स्विट्ज़रलैंड पे, और बहुत सारे ऐसे ब्लॉगर्स हैं भी भाई, शिमला के हो गए, स्विट्ज़रलैंड के हो गए, व्लॉग्स डालते हैं लेकिन कोई भाव नहीं देता, क्योंकि व्लॉगिंग में मेन चीज़ जो मैटर करती है वो है फेस वैल्यू। चाहे सौरव जोशी है, चाहे कोई भी ब्लॉगर आप पकड़ लो, उन्होंने पहले कुछ ना कुछ उनका चैनल होगा किसी और कैटेगरी का, उसके बाद ही जो है आप व्लॉगिंग में फेमस हो सकते हो, ठीक है। सौरभ जोशी का ड्राइंग का चैनल था। अब ये ट्रिगर्ड इंसान की बहन है, वो ट्रिगर्ड इंसान फेमस था और ट्रिगर्ड इंसान जो है पहले बहुत फीचर हुआ था उसके व्लॉग्स में, ठीक है। उस वजह से उसका चैनल जो है हिट हो गया। उसकी मॉम का चैनल भी ट्रिगर्ड इंसान की वजह से हिट हो गया। सौरभ का तो मैंने आपको बता दिया। बाकी जो भारती का व्लॉगिंग चैनल है, भारती तो अपने टाइम पे उसने मेहनत करी थी, तो भारती का इस वजह से चलता है। और भी आप जितने भी व्लॉगर्स मुझे बताओगे ना, किसी ना किसी फील्ड में उनकी फेस वैल्यू होती है। अब ये जो है डायरेक्ट कैसे हिट हो गए, क्योंकि लोग ना जानना चाहते थे कि रुबीना कैसे रहती है, है ना, रुबीना की लाइफस्टाइल क्या है। इनिशियल व्लॉग में तो रुबीना पहाड़ी कल्चर दिखाया, रुबीना दी को दिखाया, अपनी मॉम को दिखाया, तो सब लोगों को जानना था। और रुबीना की वजह से जो है बिग बॉस में भी ये फीचर हुई थी, वहाँ पे बहुत अच्छी अच्छी बनकर मैं तो ये आईएएस की प्रिपरेशन कर रही हूँ वगैरह वगैरह। क्यों छोड़ दी? क्योंकि ये ईजी करियर था। अब चलो इजी करियर है, सब कुछ बैठे बिठाए मिल गया, फिर भी इनको ना कंप्लेंट्स करनी है कि इसका मैंने एक व्लॉग देखा था, इसके पास जब कंटेंट नहीं होता ना, कुछ भी मन घड़न कहानियाँ बताने बैठ जाती है। तो टाइटल था प्रॉब्लम्स इन आवर मैरिज। अब देखो बेसिकली वो पूरे व्लॉग में वो या जो पूरे जो भाषण वाला जो वीडियो था उसमें उसने प्रॉब्लम नहीं बताई, उसमें गैसलाइट किया ऑडियंस को कि आप लोग मुझे नेगेटिव कमेंट करते हो ना, कुछ कुछ मतलब बोलती है 99% पॉजिटिव कमेंट रहते हैं, लेकिन 1% तो मुझे बहुत इफेक्ट करते हैं, फिर मैं सारा जो है फ्रस्ट्रेशन अपने हस्बैंड rajat पे उतारती हूँ। अब बताओ, खुद की फ्रस्ट्रेशन के लिए भी ऑडियंस को जिम्मेदार ठहराना है। मतलब कंटेंट के नाम पे कुछ भी अपलोड कर दो, उसके बाद जो है ऑडियंस अगर क्रिटिसाइज करे तो उसमें भी ऑडियंस की गलती, ऑडियंस जो है इनकी शादी में तकलीफें पैदा कर रही है। भाई कोई तुम्हें फोर्स नहीं करता है, ठीक है। तुम व्लॉग अपलोड करो ना करो, तुम्हारी मर्जी, तुम्हारी चॉइस, तुम्हारे अंदर और कोई स्किल या टैलेंट नहीं है जिस वजह से तुम्हें व्लॉगिंग का सहारा लेना पड़ा। ना ही तुम इतनी ज़्यादा जो है तो यूपीएससी एस्पिरेंट होते हैं ना, वो कहीं बिग बॉस में या यहीं पे वहीं पे जाते हैं नहीं, ठीक है, क्योंकि उनको भाई पढ़ाई करनी रहती है, उनको डिस्ट्रैक्ट नहीं होना रहता। जो यूपीएससी एस्पिरेंट होते हैं, मेरी कितनी सारी ऐसी दोस्त है जो कि यूपीएससी की तैयारियां कर रही है, उनका लास्ट सीन होगा छः महीने पहले का, किसी का आठ महीने पहले का, किसी का डेढ़ साल पहले का। तो इंटरनेट से एकदम दूर, व्हाट्सएप से दूर, इंस्टाग्राम से दूर, कहीं फंक्शन में नहीं दिखते क्योंकि वो तैयारियाँ कर रहे हैं। तो ये होती है तैयारी भाई, ऐसा नहीं होता। यूपीएससी में एक चौबीस में से अट्ठारह घंटे पढ़ना पड़ता है, हाँ, तो भाई वो तो बहुत हार्ड है और हर किसी के बस का है नहीं, तो इसके भी बस का था नहीं कुछ भी। ये वही है कि saba की तरह एकदम चिड़चिड़ी, तो ना इसने बीच में छोड़ दिया। व्लॉगिंग सबसे इजी करियर है। खा गाइज हमने ये खा लिया, गाइज हमने ये पहन लिया, गाइज हमने ये कर लिया, मैंने ये खाया, मैंने वो पिया, मैं अब नहा ली हूँ, यही तो करना है व्लॉगिंग में, और क्या ही करना है। उसमें भी जो है हमारा काम बहुत ये होता है, rajat बहुत एडिट करते हैं। अरे भाई rajat में कोई स्किल है तो बोल जॉब ज्वाइन कर ले। हाँ, जो स्किलफुल इंसान होता है वो व्लॉगिंग नहीं करता है, ठीक है। व्लॉगिंग वही करते हैं ईजी मनी माइंडसेट वाले, और दूसरा कुछ है ही नहीं व्लॉगिंग में करने को। रोज़ का रूटीन शेयर करना है तो सबसे ईजी करके तो यही है ना, बोलना हम एजुकेटेड है, इसको तो इतनी बड़ी जॉब थी, इसको इसने ये छोड़ दिया वो छोड़ दिया। कोई स्किलफुल इंसान, एजुकेटेड पर्सन, चाहे ये जो ट्रिगर्ड इंसान एंड फैमिली भी अपने आप को बोलते हैं हम स्किलफुल हम <laughs> एजुकेटेड, भाई एजुकेटेड एंड स्किलफुल थे तो तुम अपनी जॉब छोड़ते नहीं, कुछ और कर रहे होते हैं। पैसा मैटर नहीं करता, लेकिन हाँ वही बात है भाई, ईजी मनी किसको बुरा लगता है। तो चलो ये तो हो गया। फिर ना अपने पति को एक शब्द भी नहीं बोलने दे, जैसे भी वो कोई कुछ बोलता है हाँ हाँ वो तो ठीक है वो तो ठीक है, इतनी ज़्यादा डोमिनेटिंग है भाई। और फिर कहती है कि आप जो है मुझे ये बोलते रहते हो, मुझे बहुत बुरा लगता है कि हम ना कुछ ना कुछ प्रमोट करते रहते हैं, तो ये हमारा काम है। जी नहीं, ये आपका काम नहीं है दीदी जी, आपका काम है कंटेंट अपलोड करना। आप वैसे भी जो है तीन चार जगह से तो कमाते हैं, इंस्टाग्राम से, यूट्यूब से, एड रेवेन्यू, एफिलिएट मार्केटिंग। तो ऐसा ज़रूरी नहीं है आपको ही वो जो कॉन्ट्रैक्ट नहीं होता यूट्यूब पे कि भाई आपको ये करना ही पड़ेगा, आप पे है, डिपेंड करता है कि आप करोगे कि आप नहीं करोगे। लेकिन आप कैसे कैसे प्रमोशन कर रहे हो भाई। आपने अभी एमबीए प्रमोट किया ये बोलकर कि हमारे पास टाइम नहीं है इसलिए हम ऑनलाइन एमबीए कर रहे हैं। एमबीए ऑनलाइन करने वाली चीज़ है कि भाई डिग्री के लिए किया जाता है एमबीए? हाँ, एमबीए किए जा रहे हैं और वो भी बोल रहे हैं कि हम ना फ्लाइट में पढ़ लेंगे ऑनलाइन, और फ्लाइट में पढ़ा नहीं। अभी मैं देख रही हूँ जो भी इनके ट्रैवल ब्लॉग्स है वहाँ पे पढ़ाई लिखाई तो बिल्कुल भी हो नहीं रही है। तो आपने झूठ बोला मतलब ऑडियंस के कि आप तो जो है पढ़ाई करोगी जबकि आपने की नहीं। हाँ, रैंडमली कभी भी किसी भी चीज़ को प्रमोट कर देना, चाहे तेल हो, चाहे जो है ये एमबीए का कोर्स हो, चाहे फिर जो है वो जो एक एस्ट्रोलॉजी वाली ऐप हो। हाँ, तो ये ये सब अगर आप करोगे और आप ये एक्सपेक्ट करते हो कि कोई आपको बोले नहीं, ये तो हिपोक्रेसी है। और देखिए मेन तकलीफ इस औरत को क्या थी जो प्रॉब्लम इन और मैरिज में, कि कोई ना इनका कजिन ब्रदर जो है वो हनीमून पे गया था, लक्ष्य एंड प्रीति शायद से व्लॉग चैनल है, वो लोग हनीमून पे गए थे दो महीने पहले, ठीक है। और दो महीने पहले का एग्जैक्टली ये वीडियो था कि प्रॉब्लम इन our marriage, तो इस वजह से इसको बड़ी तकलीफ होगी, इसको हनीमून पे जाना था और अभी ये हनीमून पे गए हैं, शादी के डेढ़ साल बाद हनीमून पे गया है। एक तो भाई इसीलिए तो मैं बोल रही हूँ बहुत सिमिलैरिटी है इसमें और भालू अप्पी में। वो भी शादी के जो है पाँच छः महीने बाद हनीमून पे गई थी और ये भी <laughs> डेढ़ साल बाद हनीमून पे गई। अब ना ये दोनों बहुत ज़्यादा लेट लतीफ़ है, कभी भी सोएंगे कुछ फिक्स नहीं है, ना सोने का टाइम फिक्स है ना जागने का टाइम फिक्स है। तो उस वजह से दोनों के झगड़े होते रहते हैं कि भाई मैं जो उठ जाती हूँ ये रजत आ जाए वगैरह वगैरह, ना टाइम से सोना ना टाइम से जागना, और ऑडियंस को गैसलाइट करना कि आप लोगों के कमेंट्स की वजह से, जबकि प्रॉब्लम ये दोनों खुद है। और कहती है कि मैं कंटेंट बनाती हूँ, रजत एडिट करते तो हमें बहुत जो है मेहनत करनी पड़ती है, बहुत स्ट्रगल करना पड़ता है। लोल, बहन की फेम के नाम पे चैनल ग्रो कर लिया, वही खाना पीना सोए जागे ये दिखाना है और ये बात करते स्ट्रगल की। इनको कोई नाइन टू फाइव वाले जो कपल रहते हैं उनका स्ट्रगल दिखाओ भाई कि वो कितना पूरा दिन काम करते हैं और स्पेशली अगर घर जो महिला है वो घर का काम करती है, आकर भी करती है और पूरा दिन ऑफिस में भी काम करती है, फिर भी जो है वो लोग खुश रहते हैं, इतनी ज़्यादा कंप्लेंट्स नहीं करते जितने ये लोग करते कि हमारा स्ट्रगल, हमारा ये, हमारा वो, जबकि कैमरा पकड़कर हाय गाइस हेलो गाइस करना है, ठीक है। अब यहाँ पे ये देखिए, दिन दहाड़े इतने बड़े बड़े कॉकरोच घूमते हैं इसके घर पे, खाली हेलो गाइस हाय गाइस करना है पूरा दिन, क्लीनिंग व्लीनिंग कुछ नहीं करवानी। दिन में घूम रहे ज़्यादातर तो कॉकरोच जो है रात में जब लाइट ऑफ करते तब घूमते अगर होते हैं तो, लेकिन दिन में सारे आम घूम रहे तो कितने सारे कॉकरोचेस होंगे सोचो इसके घर पे। तो ना क्लीनिंग ना बढ़िया से कुछ पेस्ट कंट्रोल करवाना, बस यही व्लॉगिंग करनी है और यही सब कि भाई हम ये हम वो। तो ये भालू आपी टू पॉइंट ज़ीरो ही है भाई साहब। उसके बाद ना ये रुबीना गई थी इनके घर पे, शिमला में रहते हैं ये लोग, तो रुबीना उनके घर पे गई थी, रुबीना ने खाना वगैरह बनाया था। अब ये लड़की इतनी ज़्यादा मतलब कहते हैं ना एकदम इररिस्पॉन्सिबल है या तो लापरवाह है, कपड़े वपड़े भी ये डालना भूल गई। और दूसरा ये लोग जहाँ पे गए थे मॉल रोड, वहाँ पे कुछ गार्डन जैसा था, तो वो लोग वॉक कर रहे थे, वहाँ पे ना कैमरा का ढक्कन खो दिया। अब ये जो भी गलती करेगी मुंह बना लेगी तो सारा का सारा जो रायता फैला है समेटना पड़ेगा रजत को। कपड़े सुखाने जाएगा रजत, और जो खो दिया वो मुंह बना देगा अरे खो दिया, तो वो भी जो है रजत जाएगा ढूंढने। हमेशा इसका यही रहता है। और ये प्रिटेंड तो ऐसे करती है बहुत ही नाइस स्वीट एंड इनोसेंट सी है, लेकिन है ये लेडी बहुत ज़्यादा फेक, क्यों, और अपनी खुद की बहन से बहुत जलती है रूबी से, ठीक है। रुबीना नहीं जलती, रुबीना तो अपने सिबलिंग्स को हमेशा से उनकी तारीफ़ें करना, उनकी पोस्ट पर ये सब करना, और दिख जाता है कि वो अपनी बहनों से बहुत ज़्यादा अटैच्ड है, लेकिन ये औरत बिल्कुल भी नहीं। तो वो लोग घूम रहे थे ना, तो कहती थी कि अगर हम रूबी दी के साथ जहाँ पे भी जाते हैं ना, तो हम अगर आधे घंटे क्या सोच कर निकले हैं ना, तो हमें एक डेढ़ घंटा रुकना पड़ता है, क्योंकि रूबी दी से जो है सब लोग फ़ोटो खिंचवाने आते हैं, हम तो कॉमन है। अब रुबीना ने ना कवर अप किया कि भाई नहीं वो तो तुम्हारे भी फैंस रहते, तुम तुम्हारे भी सब्सक्राइबर्स रहते, तो कहते नहीं नहीं अरे वो आपको देखकर, क्योंकि हम तो यहीं पे रहेंगे, उनको ये है इसीलिए हमारे साथ फ़ोटोज़ नहीं खिंचवाते, आप थोड़े दिन के लिए आते तो आपका जो है फ़ायदा उठा लेते कि मौके का फ़ायदा उठाया जाए। और फिर कहती है कि मैंने तो जो है रूबी दी से झगड़ा कर लिया, क्योंकि वहाँ पे ना मॉल रोड में हम घूम ही नहीं पाए और सारे लोग जो है रूबी दी से जो है फ़ोटो वगैरह खिंचवा रहे थे। तो इसको इस बात से भी तकलीफ है कि इसकी बहन जो है वो बहुत ज़्यादा फेमस है। भाई तुम्हारी बहन बहुत ज़्यादा फेमस थी तभी तो तुम्हें चार लोग जान रहे हैं, वरना कौन ही जानता था तुम्हें। अब ये तो हो गया। अब ये लोग जा रहे थे रुबीना और अभिनव की जो है बेबी गर्ल्स की मुंडन सेरेमनी में। तो अभिनव जो है ना, उन्होंने वैसे तो अभिनव ज़्यादा ब्लॉग डालता भी नहीं है और ना ही रुबीना इतने ज़्यादा वीडियोस डालती है, लेकिन अभिनव ने ये मेमोरी के तौर पे डालना था उसको, तो उसने पहले ही बताया था कि सारा कंटेंट जो है ये बेबी गर्ल के मुंडन का, क्योंकि एक मेमोरी जैसा है, ठीक है, अपनी बच्चियों की मुंडन सेरेमनी किसी भी माँ बाप के लिए मेमोरी होती है, तो उसने ये सोचा था कि सारा कंटेंट वो अपने चैनल पे डालेगा ये मुंडन सेरेमनी का। तो ये गई फटाक से और सारा का सारा कंटेंट अपने ब्लॉग में डाल दिया। अब जैसे ही ब्लॉग में उसने कंटेंट डाला तो अभिनव को तो सब पूछने लगे कि आपने जो है ये मुंडन सेरेमनी का ब्लॉग क्यों नहीं डाला, आप तो बोल रहे थे आप डालोगे। तो उसने बोला कि भाई मैं अब क्या ही डालूँ, डिटेल में जो है दोनों चैनल पर अवेलेबल है, तो अब मैं क्या ही डालूँगा वो वाला जो है कंटेंट। उसके बाद जो इसको बहुत बुरा लग गया कि भाई हमें तो जो है किसी ने मना नहीं किया था कुछ भी शूट करने के लिए, हमें हम तो गए थे तो हमें किसी ने मना नहीं किया था, ना ही रूबी दी ने ना ही जीजू ने, तो इस वजह से हम लोगों ने रिकॉर्ड किया और हम तो ब्लॉगर है तो हमारा यही काम है। अब यहाँ पे मैं आपका एक दोगलापन बताती हूँ इस औरत का, ठीक है। इसकी जब शादी थी इसकी और rajat की, तो इसने ना सबको, इसके घर में तो बहुत सारे ब्लॉगर्स भले पड़े हैं भाई, कितने सारे कितने सारे ब्लॉगर्स हैं, तो सबको मना कर दिया था कि उनकी शादी का कोई भी कंटेंट अपलोड नहीं करेगा उनके चैनल पर। उसकी शादी का जो एक्सक्लूसिव कंटेंट है वो सिर्फ और सिर्फ उसी के चैनल पर जाएगा, jyotika and rajat पर। लेकिन जब बारी आई ये मुंडन सेरेमनी का, तो सबसे पहले व्लॉग जो है अपलोड कर दिया। सेम जो है इसने किया था, जो है कि एक भांजी है रोहिणी की बेटी वेदा, उसके भी शायद से जब पहली बार नानी को देखा था तो वो वाला ब्लॉग भी अपने चैनल पर डाल दिया। तो ये जो है कंटेंट की भूखी <laughs> हमेशा जो है जल्दी में रहती है कि सबसे पहले जो है चैनल पे कंटेंट कैसे अपलोड करूं, जबकि खुद का कंटेंट एकदम एक्सक्लूसिव है, वो तो उसी के चैनल पर जाएगा। सेम टू सेम saba जैसे मैं बोलती हूँ, सेम टू सेम लगी मुझे, एकदम वुमेन चाइल्ड। और तारीफ़ें इससे बर्दाश्त नहीं होती, जैसे कि वो बोलती थी ना कि सब लोग मुझे बोलते थे कि भाई भाभी की फेम पे जो है इसका भाई फेमस है और मुझसे लोग इसी वजह से मिलते थे तो मुझे अच्छा नहीं लगता था। सेम इसका भी है, इसने तो पूरा डिनाइड कर दिया कि भाई हमारी मेहनत है, रूबी दी का कोई हाथ नहीं है। वाह, देखो ऐसे होते सिबलिंग्स, टैलेंट वैलेंट कुछ है नहीं, भाई बहन की फेम का जो है फ़ायदा उठाना है, ऊपर से ये भी बोलना है कि हमने कुछ मेहनत करी। भाई कुछ कुछ मेहनत वहनत रंग नहीं लाती यूट्यूब पे, फेस वैल्यू मैटर करती है, जो कि तुम्हारी rubina की वजह से थी, ठीक है। अब ये सब होने के बाद ना अभी इन्होंने एक स्टोरी पोस्ट करी थी, आप ना थोड़ा पोस्ट करके चेक कर लीजिएगा ये जो भी पॉइंट लिखा है, क्योंकि मैं सारे पॉइंट्स पढ़ने वाली हूँ नहीं। तो बेसिकली स्टोरी में उसने ये शेयर किया था कि चालीस तक पहुँचते पहुँचते मैंने ये सारी चीज़ें सीखी है। छोटो छोटे लोगों की बहुत ज़्यादा बड़ी बड़ी ईगो होती है। Getting married to mama's boy और mama's girl means you are getting married to their family, है ना। <laughs> मम्मास बॉय मम्मास गर्ल, समझ जाओ। उसके बाद वो लोग जिन्हें गुस्सा नहीं आते हैं या तो जो लोग बहुत ज़्यादा पोलाइट होते हैं वो बहुत ज़्यादा इमेज कॉन्शियस होते हैं। आ, कौन है इमेज कॉन्शियस वो भी समझ जाओ। क्रिंज ज़्यादा बिकता है। सो बेसिकली rubina जो है हमेशा अपनी सिबलिंग्स को प्रायोरिटाइज करती है, अपनी जो ये सिस्टर्स हैं nepo sister उन सबको। वो बड़ी, वो जो मिडिल वाली है वो तो फिर भी ठीक लगती है, उतनी ज़्यादा प्रॉब्लमेटिक नहीं है। रोहिणी है ना वो सही लगती है मुझे, और ये rajat भी इतना ज़्यादा प्रॉब्लमेटिक नहीं है, लेकिन ये लेडी तो भाई हद ही है, ये विमेन चाइल्ड हद ही है। <laughs> हमेशा छोटी बच्ची बनना, हमेशा जो है स्ट्रगल स्ट्रगल करना हमेशा। और हाँ एक और कॉमन चीज़ है, ये ससुराल गई थी शिमला।
तो उनके ससुराल साइड में से किसी की मतलब कोई ख़त्म हो गया था, जिस वजह से रजत के परिवार वाले जो है दिवाली सेलिब्रेट नहीं कर रहे थे। तो अब ये लोग जो है सेम दिवाली के डे ही आ गए, निकल के उनको अकेला छोड़कर लाए भी नहीं। देखो ठीक है, घर बंद होता है तो पूजा वगैरह करनी होती है, लेकिन माँ बहन सबको छोड़कर आ गए शिमला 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 करते हुए। और बोल रहा था रजत की इसकी बहुत तबीयत ख़राब है, इसको बुखार है ये वो, लेकिन जैसे ही शिमला पहुंचे इसका बुखार भी ख़त्म हो गया, वड़ा पाव खा रही है, सब खा पी रही है, एकदम ठीक हो गई, तंदुरुस्त हो गई। और फिर जो है सेम डे उन्होंने दिवाली भी सेलिब्रेट की। जबकि अगर कोई ख़त्म हो जाता है, जो रिश्तेदार होता है, तो नहीं हो कहीं आ जाता ना, सुतक लगती है। अब अगर रजत तो है ही उस फैमिली का पार्ट और तुम भी बन गई शादी के बाद, लेकिन वही फिर भी घर जमाई और उसकी बीवी ने जो है शिमला आकर ये सारा सेलिब्रेट वगैरह किया। और लोगों ने जब उनको लताड़ लगाना शुरू कर दिया तो एक तो ना इनकी चार फेक आईडीज़ है, सेम नाम से हर एक कमेंट सेक्शन में वो डिफेंड करने को आ जाते हैं कि नहीं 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 ज्योति गांधी तो बहुत दिल की साफ़ है वगैरह वगैरह। तो इसी की फेक आईडीज़ है। मैंने नोटिस किया, मैं कल रात इसके सारे <laughs> ब्लॉग्स देख रही थी ये वीडियो बनाने के लिए, क्योंकि बहुत सारा मुझे जो है मैंने इनकी पे पॉडकास्ट बनाई थी, तब से रिक्वेस्ट आ रही थी कि आप इस पर जो है बात करो, तो मैं देख रही थी तो सेम ही आईडीज़ से डिफेंड करती है ये। दो तीन आईडीज़ तो फेक है, इसी की है या तो इसके कोई डाई हार्ट फैन है। मुझे तो यही लगता है कि क्योंकि किसी के पास भी इतना फिजूल टाइम नहीं होता कि हर वक्त हर एक कमेंट में डिफेंड करे वो किसी और को, इतना तगड़ा कोई किसी का फ़ैन नहीं होता यहाँ पे। तो भाई एक दो तो इसी की आईडीज़ है वो फेक वाली, और वो अपने आप को डिफेंड करती रहती है। सुधार नहीं लाना है, बस डिफेंड करना है, बस एक्सक्यूजेस देने हैं। और भाई पेरिस में जाकर शायद से अभी वो क्लासेस अटेंड करना भूल गई, क्लासेस नहीं अटेंड करी एमबीए के, मैंने देखा, पता नहीं पेरिस में कुछ ज़्यादा ही बिजी होगी बातें करने में। खैर सबसे ज़्यादा वियर्ड मुझे ना रुबीना की भी एक चीज़ लगती है और इसकी भी, इनके आईब्रोज ये कैसे डिफाइन करते हैं भाई, इतने मोटे मोटे और अजीब से आईब्रो डिफाइन करना बिल्कुल नहीं आता ना, इनका बाल का कलर मैच करता है आईब्रोज से ना, अजीब ही लगते हैं। मतलब बिग बॉस में तो फिर भी ठीक लगते हैं, अब तो एकदम अजीब ही लगते हैं रुबीना के भी आईब्रोज और इसके भी आईब्रोज। या तो ये लोग डाई करते हैं अपने आईब्रोज, लेकिन आईब्रोज को कौन डाई करता है भाई, इतने डार्क आईब्रोज किसी के नहीं होते। बाल का कलर तो एटलीस्ट मैच करता है, ये बाल एकदम अलग, आईब्रोज अलग, इतने भद्दे लगते हैं। या तो परमानेंटली इसने कुछ करवाया, जो टैटू करवा टैटू करवाते हैं ना जो आईब्रोज को, वो करवा दिया है, क्योंकि नहा के भी आती तो इसका आईब्रोज इतने काले काले लगते हैं जो कि पॉसिबल नहीं है। और इसकी जो छोटी बहन है, जो बड़ी बहन है सॉरी, वो जो रोहिणी है, उनके नॉर्मल है। तो ऐसा नहीं है कि भाई ऐसे ही इनके आईब्रोज है पहले से, ये डिफाइन करते हैं इस तरीके से, या तो परमानेंटली टैटू करवा रखा है इन लोगों ने आईब्रोज वगैरह। बहुत बेकार लगते हैं लेकिन भाई इतने बड़े बड़े इतने काले काले आईब्रोज अजीब ही लगते हैं। तो ना अभी ये पेरिस में गई है हनीमून मनाने के लिए, और अजीब सा वही टैकी सा इसका स्टाइल है। और कितने <laughs> गैस करो कितने ये बैग्स लेकर गई होगी, बड़े बड़े से लगभग होंगे चार पांच बैग्स लेकर ये गई है पेरिस में, और हर जगह घसीट घसीट कर लेकर जाता है। भाई अगर इंडिया में भी कोई जो है एक स्टेट से दूसरे स्टेट में ट्रैवल करता है तो भी थोड़ा बहुत ही सामान लेकर जाता है, क्योंकि मुश्किल हो जाता है इतना लगेज के साथ। कौन इतना सामान लेकर जाता है भाई, वो भी भरे पूरे, ऐसा नहीं कि वहाँ से कुछ लाना है, पूरे भरे भरे बैग लेकर गए।
और इतना टैकी स्टाइल है, इतना टैकी स्टाइल है, बच्ची बनने के लिए हेयर बैंड पहन लेना और नीले पीले कपड़े पहनकर अजीब ही पूरी तड़कती भड़कती लग रही थी पूरे पेरिस में। और और देखो अभी हनीमून मनाने गया है। पहली बात तो हनीमून एक प्राइवेट चीज़ है, हस्बैंड वाइफ के बीच के जो जो भी मूवमेंट्स है वगैरह। चलो ब्लॉगर है तो बेनिफिट ऑफ डाउट दे दिया कि कर दिया शेयर। वैसे करना नहीं चाहिए हनीमून बेबी का जो ये डिलीवरी वगैरह ब्लॉग होता है, ये सब शेयर करना नहीं चाहिए, एक पर्सनल चीज़ है। लेकिन ये ब्लॉगर्स का तो भी पर्सनल रहा ही नहीं कुछ। अब पहले ये लोग जो है रो रहे थे कि हमें टाइम नहीं मिल रहा है हमारे मैरिज में, इसलिए प्रॉब्लम है क्योंकि हम दोनों एक दूसरे को टाइम नहीं दे पाए। अब जब टाइम देने का टाइम आया है तो एक जो है हमेशा एक का कैमरा शुरू होता है, जबकि क्वालिटी टाइम स्पेंड करने गए, दूसरा हमेशा जो है बैठे बैठे ब्लॉग एडिट करता है, है ना। क्वालिटी टाइम स्पेंड करने गए, तुम पे किसी ने भाई जोर नहीं दिया कि तुम रोज़ ब्लॉग्स अपलोड करो एक दूसरे के साथ, क्वालिटी टाइम स्पेंड करो, नहीं, वहाँ पे भी कॉन्टेंट छापना है, वहाँ पे भी रोज़ रोज़ जो है ये अपलोड करने हैं वीडियोज़, क्योंकि वही इसी मोटिव से तो ये गए हैं कि अच्छे खासे व्यूज़ आएंगे। टाइम स्पेंड करना तो खाली बहाना है भाई, वरना इंसान चौबीस घंटे जो साथ में रहता है, चलो कोई ऑफिस जाता है, जॉब वगैरह करता है दोनों हस्बैंड वाइफ, तो समझ आता है कि एक दूसरे को टाइम नहीं दे पा रहे, इस चीज़ को लेकर कंप्लेन करे तो समझ भी आता है। भाई ब्लॉगर्स है, पूरे दिन घर में पड़े पसरे रहते हो, पूरा दिन एक दूसरे का थोबड़ा देखते हो, तो टाइम कैसे नहीं दे पाते हो, है ना। ब्लॉग्स की भूख, कंटेंट की भूख भाई, है ना। पता है कि भाई जब तक रेलिवेंट रहे तब तक जो है अच्छा खासा वो सारे ई एम आईज निकाल देते हैं, उसके बाद की देखी जाएगी। ये लड़की में तो मुझे कोई स्किल नहीं लग रही है, रजत का मुझे नहीं पता कि उसने क्या करा क्या नहीं, बट ये लड़की तो बिल्कुल भी डम्बोली नहीं है, कुछ स्किल नहीं है, बहन की फेम के नाम पे फेमस हो गई और फिर अभी जो है भाई एहसान जताती है ऑडियंस पे कि जैसे कि व्लॉग्स डालकर बहुत बड़ा एहसान कर रही हो, जबकि ऐसा नहीं है भाई। हमेशा थैंकफुल रहना चाहिए, ग्रेटफुल रहना चाहिए अपने सिबलिंग्स को, अगर आपको उनकी वजह से इतनी ज़्यादा कामयाबी मिली है तो। डिनाई नहीं कर देना चाहिए कि हमने स्ट्रगल किया, हमने मेहनत, कुछ मेहनत काम नहीं आती बहन, फेस वैल्यू ही होती जो होती है, जो कि रुबीना की थी। तो रिस्पेक्ट करो अपनी सिस्टर को और उनका ड्यू क्रेडिट दिया करो। वो तो है अच्छी जो बोल देती है कि नहीं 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 तुम्हारे सब्सक्राइबर तुम्हारा, तो उसकी तरह हम्बल होना सीखो, ठीक है। और एक ये बात आपने लिखी थी कि भाई हमें मना नहीं किया गया था कि भाई ब्लॉग्स मत बनाओ, ये मत बनाओ, लेकिन तुम तो थर्टी प्लस तो दिखती ही हो, ठीक है, थर्टी प्लस तो होंगी, तुम्हारे अंदर इतनी अकल नहीं है कि वो एक उनकी प्राइवेट वो मूवमेंट है उनका, ठीक है, वो उनका मूवमेंट है, उनकी बेटियों का मुंडन है, तो भाई उनको अपलोड करने दो, इतनी प्राइवेसी की रिस्पेक्ट करो। मासिया बनकर गई हो तो वो जो फंक्शन को एंजॉय करो, ना कि उसको जो फिल्मा कर मोनिटाइज करके अपने चैनल पर डालो। इतनी तो अकल कॉमन सेंस सबके अंदर होती है, लेकिन व्लॉगर्स के अंदर नहीं होती। व्लॉगर्स बाप बड़ा ना भैया, सबसे बड़ा रुपया है ना। और वही है, मैं तो अच्छी हूँ, मैं तो ये हूँ, मैं तो वो हूँ, saba की तरह बिल्कुल सेम टू सेम saba की कार्बन कॉपी, saba के पति की तरह इसका भी पति ये ब्लॉगिंग का काम करने लग गया।
और मायका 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 हमेशा ससुराल वाले से बहुत ज़्यादा दूर, जब भी ससुराल जाते बीमार पड़ जाना वगैरह वगैरह। घर जमाई बन गया लड़का तो सेम बे सिमिलैरिटीज़ बहुत ज़्यादा है। उसने जो है भाई भाभी की फेम यूज़ की और इसने जो है रुबीना की फेम यूज़ की। और हमेशा जो है स्ट्रगल स्ट्रगल करते रहना, फिर इतनी ज़्यादा काम है गाइस, इतना ज़्यादा काम है गाइस करता रहना, जबकि काम के नाम पे क्या ही है, कैमरा थामना है और एडिट भी उसका पति करता है, तो इतना खास कुछ काम है नहीं। लेकिन वही होता है ना, कदर नहीं होती जिनको सब कुछ बैठे बैठाए थाली में परोस कर मिल जाता है। एनीवेज, अभी के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट पॉडकास्ट में। और आपका क्या ओपिनियन है ये nepo sister के बारे में, मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर से बताइएगा। अपना ध्यान रखिएगा, बाय बाय।